तो दोस्तो एक बार पाड़ पर कुछ इस तरह से कच्चा रस्ता बना दिया जाता है ये देखने के लिए कि इंडिया चायना और पाकिस्टान के अंदर कौन सी कार हो इस कच्चे रस्तो को पार कर लेथी है वो कार आज मार शेलिंज की विनर बन जाएगी तो दोस्तो इंडि कि सकते हो कि पाकिस्तान वाली कार चलतो वह अची तरी के शरी और जैसे इस रोड पर चड़ती है इस रोड को पार करने लग जाती है और फिलिस दाय तक पहुंचने वाली होती है पर आगे उपर डिस्बेलेंस होकर नीचे गिर जाती है जलो कोई बात नहीं अब आती है कि में वे जहीं जरूर लिखके जाने है